Hello friends, welcome to my channel. आज हम plastic wire से एक स्टैंड फ्लावर बनाएंगे फ्रेंड्स। देखिए, एक ही मॉडल में हम टोटल पांच डिजाइन का फ्लावर बनाए हैं फ्रेंड्स। इससे पहले का वीडियो में ये ऑरेंज कलर वाला डिजाइन को हम बनाए थे फ्रेंड्स। तो और इसमें मेरा चार डिजाइन का फ्लावर बनाने के लिए है फ्रेंड्स। अगर एक वीडियो में हम सभी फ्लावर को बनाएंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए फिर हम इस वीडियो में एक फ्लावर को ही बनाएंगे। अगर आप लोग को भी ये फ्लावर डिजाइन पसंद आता है तो वीडियो को पूरा देखिए, आगे हम स्टेप बाय स्टेप बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम अभी ये डिजाइन का फ्लावर बनाएंगे। देखिए, हम इसको कई सारा कलर में बनाए हैं। आप एक कलर का भी सभी फ्लावर को बना के एक स्टैंड में सेट कर सकते हैं, या तो आप सभी कलर का फ्लावर बना के एक स्टैंड में सेट कर सकते हैं। ये फ्लावर बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच फीट का हम एक वायर लिए हैं और इसका एक किनारा पकड़ेंगे इस तरह से और इसको दो उंगली पे रखते हुए रोल करेंगे इस तरह से। देखिए एक हुआ, हम इसको टोटल चार बार रोल करेंगे फ्रेंड्स। देखिए दो, तीन और ये चार। तो अब हम इसमें थोड़ा सा गैप छोड़ के फिर दो बार रोल करेंगे। देखिए एक हुआ और इसमें सटा के ही एक बार और रोल करेंगे, जिससे कि थोड़ा मोटा लगेगा वायर देखने में तो ज़्यादा सुंदर लगेगा। देखिए हो गया। अब हम इसमें गांठ लगाएंगे। देखिए सभी वायर का रॉन्ग साइड ऊपर की तरफ है फ्रेंड्स। देखिए पीछे साइड इस तरह से फंदे डालेंगे और बीच की तरफ से सभी वायर को आगे कर लेंगे इस तरह से, और फिर हम फंदे के बीच में वायर को डालते हुए पीछे करेंगे। देखिए हो गया। अब हम इसको टाइट कर देंगे। देखिए हो गया। फिर हम वायर को आगे करते हुए पीछे करेंगे इस तरह से। तो देखिए पीछे एक फंदे बन रहा है। तो फिर गांठ का लेफ्ट साइड हम एक और गांठ लगाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, फंदे के बीच में वायर को डालते हुए टाइट कर देंगे इस तरह से, और फिर हम वायर को आगे करते हुए पीछे करेंगे। तो देखिए फिर पीछे साइड एक फंदे बन रहा है। तो हम फर्स्ट गांठ को डबल करेंगे। देखिए हो गया। फिर हम वायर को आगे करते हुए पीछे करेंगे और गांठ का राइट साइड एक और गांठ लगाएंगे इस तरह से। देखिए मेरा तीन गांठ लग चुका है। फिर हम सभी वायर को आगे करते हुए पीछे साइड कर देंगे इस तरह से। दोनों साइड का सिंगल गांठ लगाया है फ्रेंड्स और बीच स्टेप का डबल गांठ है। तो अब हम इसे आगे बनाते हैं। तो अब इस जगह से लास्ट रोल में गांठ लगाएंगे फ्रेंड्स। सभी गांठ को सेम तरीका से ही लगाना है। देखिए इसको टाइट कर देंगे, फिर वायर को आगे करते हुए पीछे करेंगे इस तरह से। देखिए पीछे एक फंदे बन रहा है तो फंदे के बीच में हम वायर डालेंगे इस तरह से और इसको टाइट कर देंगे। देखिए हो गया। फिर हम वायर को आगे करते हुए पीछे करेंगे इस तरह से। तो इसी तरह से गांठ लगाते हुए लास्ट तक गांठ लगा लेते हैं फ्रेंड्स, फिर आगे दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लास्ट तक गांठ लगा लिए हैं। तो इसका राइट साइड और एक गांठ लगाएंगे बीच स्टेप में इस जगह। तो देखिए हो गया। फिर हम इसका राइट साइड का गांठ को डबल करेंगे ये वाला को। तो देखिए हो गया। फिर हम वायर को आगे करते हुए पीछे साइड से डालेंगे इस तरह से, एक फंदे के नीचे से डालना है। देखिए हो गया। अब आप ऐसे भी इसको स्टैंड में सेट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई पत्ती है तो इसमें सेट कर दीजिए, तो ज़्यादा सुंदर लगेगा देखने में। तो देखिए फ्रेंड्स, हम दो तरह का पत्ती इसमें सेट कर रहे हैं। देखिए हो गया। तो देखिए फ्रेंड्स, ये फ्लावर में तीन वायर है बीच स्टेप में, तो इसका भी हम तीन वायर निकालेंगे इस तरह से। पहले फर्स्ट वायर को इस तरह से खींच देंगे, फिर सेकंड वायर को खींचेंगे, सेम सेम दूरी पर सभी वायर को रख देंगे। तो देखिए हो गया। देखिए फ्रेंड्स, हम पाँच फीट का वायर लिए थे तो दोनों फ्लावर सेम साइज का बना है फ्रेंड्स। आप इससे अगर बड़ा वायर लेंगे तो बड़ा फ्लावर बनेगा। आप अपने पसंद से फ्लावर का साइज बड़ा या छोटा रख सकते हैं फ्रेंड्स। आप लोग को कैसा लगा ये फ्लावर डिजाइन फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हम इस तरह का न्यू न्यू डिज़ाइन आप लोग के साथ शेयर करती रहूँगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम ये डिज़ाइन को बनाएंगे फ्रेंड्स। तो तब तक के लिए bye friends, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।